परेशानियां तो हर किसी की ज़िंदगी में है साहब, उदासियां चेहरे पर दिखाई दे ये ज़रूरी तो नहीं। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का और प्रारंभ करते हैं कक्षा 12 की जो हमने पुस्तक प्रारंभ कर रखी है आरोह है भाग 2, उसका आज 12वां अध्याय जैनेंद्र कुमार साहब का जो बाजार दर्शन है उस अध्याय को पढ़ेंगे हम और बहुत ही कमाल का अध्याय है और यहाँ से यकीनन सवाल है जो पूछा जाता है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप में सभी दोस्तों के साथ, और पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल अभी तक आपने ज्वाइन नहीं कर रखा तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है और अभी उस पर 5165 का तकरीबन लोग जुड़ चुके हैं। वहाँ पर मैं सवाल वगैरह सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। चलिए पहले परिचय देखते हैं जैनेंद्र साहब का कि कहाँ क्या जन्म हुआ, कौन सी रचनाएं लिखी इन्होंने। तो जन्म होता है साहब 1905 में। कब होता है? 1905 में होता है, अलीगढ़ उत्तर प्रदेश के यहाँ पर। प्रमुख रचनाओं की हम बात करें, इनकी रचनाएं भी पूछी जाती है कई बार। रचनाओं में परख, अनाम स्वामी, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, जयवर्धन और मुक्तिबोध, यह है उपन्यास। देखिए यहाँ पर जो सुनीता और त्यागपत्र, परख, ये उपन्यास तीनों कई बार पूछे गए और ये उपन्यास भी देकर पूछा जा सकता है मुक्तिबोध किसका उपन्यास है। तो मुक्तिबोध अपने एक रचनाकार भी हुए हैं, गजानन माधव मुक्तिबोध। तो आप मुक्तिबोध का पूछ लिया जाए किसकी किसका उपन्यास है, तो मुक्तिबोध वो रचनाकार हुए तो उनका नाम नहीं कर दें आप, ध्यान में रखिए, कंफ्यूज ना होइएगा। ये मुक्तिबोध जो उपन्यास है वो है जैनेंद्र कुमार साहब का। आगे हम बात करें कहानी संग्रह के अंदर इनके, तो वातायन, एक रात, दो चिड़िया, फांसी, नीलम देश की राजकन्या, पाजेब, ये सभी के सभी क्या है, कहानी संग्रह है। जिनके अंदर जिनके अंदर जो पाजेब है ये कई बार पूछी गई है, नीलम देश की राजकन्या ये भी पूछा गया है, और वातायन, ये तीनों है जो कई बार पूछे गए हैं। वातायन, एक रात, दो चिड़िया, फांसी, नीलम देश की राजकन्या, पाजेब, ये सभी के सभी क्या है, कहानी संग्रह है। आगे जो इनके विचार प्रधान निबंध संग्रह है उनमें देखिए आप, प्रस्तुत प्रश्न, जड़ की बात, पूर्वोदय, साहित्य का श्रेय और प्रेय, सोच विचार, समय और हम, ये सभी के सभी है इनके विचार प्रधान निबंध संग्रह, जिनके अंदर साहित्य का श्रेय और प्रेय और समय और हम, ये कई बार है जो पूछा गया है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा साहब। इन्हें कई पुरस्कारों से भी नवाजा गया है, जिनमें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी नवाजा गया, भारत भारती सम्मान भी मिला इनको, और भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित भी है जो इनको किया गया था। साहित्य अकादमी, भारत भारती और पद्म भूषण। ठीक है साहब। निधन की हम बात करें तो 1990 में हो जाता है, तो 1905 में जन्म होता है, 1990 में निधन निधन है जो हो जाता है। कमाल की पंक्तियां लिखिए जरूर जरूर ध्यान में रखिएगा कि यथार्थ को अंतिम सत्य के रूप में ओढ़कर जो अपने को विवश मान बैठ सकता है वही तो असमर्थ है, पर जिसने स्वप्न के सत्य के दर्शन किए वह यथार्थ की विकटता से कैसे निरुत्साहित हो सकता है। देखिए साहब, कुछ परिचय में और देखें इनके हम, तो हिंदी में प्रेमचंद के बाद सबसे महत्वपूर्ण कथाकार के रूप में प्रतिष्ठित जैनेंद्र कुमार का अवदान बहुत व्यापक और वैविध्यपूर्ण है। तो हिंदी में जो कथाकार हुए हैं, प्रेमचंद साहब सर्वप्रसिद्ध हैं, लेकिन उनके बाद में प्रसिद्ध कथाकारों का नाम आता है तो उनके अंदर नाम आता है जैनेंद्र कुमार का साहब। अपने उपन्यासों और कहानियों के माध्यम से उन्होंने हिंदी में एक सशक्त मनोवैज्ञानिक कथा धारा का प्रवर्तन किया। वहीं परख और सुनीता के बाद उन्नीस सौ सैंतीस में प्रकाशित त्यागपत्र ने इन्हें मनोवैज्ञानिक उपन्यास के रूप उपन्यासकार के रूप में प्रभूत प्रतिष्ठा दिलाई। <coughs> तो ये पूछ लिया जाए, ये सवाल बड़ा कमाल का बन सकता है कि जैनेंद्र साहब किस प्रकार के उपन्यासकार हैं, तो ध्यान में रखिए रखना, ये मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार के रूप में इन्हें बड़ी प्रसिद्धि मिली है। ठीक है, त्यागपत्र भी लिखा इन्होंने उन्नीस सौ सैंतीस में, परख और सुनीता। ठीक है, इसी तरह हम बात करें खेल, पाजेब, नीलम देश की राजकन्या, अपना अपना भाग्य, तत्सत जैसी कहानियों को भी कालजयी रचनाओं के रूप में जो मान्यता मिली है। तो पूछ लिया जाए खेल किनकी कहानी है, जैनेंद्र साहब पाजेब, जैनेंद्र साहब नीलम देश की राजकन्या, जैनेंद्र साहब अपना अपना भाग्य और तत्सत, किसकी? जैनेंद्र कुमार साहब की। ये पूछी गई है कई बार। कथाकार होने के साथ साथ जैनेंद्र की पहचान अत्यंत गंभीर चिंतक के रूप में रही है, चिंतनशील दर्शनवादी यूं कह सकते हैं। बहुत सरल एवं औपचारिक <coughs> अनौपचारिक सी दिखने वाली शैली में उन्होंने समाज, राजनीति, अर्थनीति एवं दर्शन से संबंधित गहन प्रश्नों को सुलझाने की कोशिश की है और अपनी गांधीवादी चिंतन दृष्टि का जितना सुष्ठु एवं सहज उपयोग वे जीवन जगत से जुड़े प्रश्नों के संदर्भ में करते हैं वह अन्यत्र दुर्लभ है साहब। और वह इस बात का सबूत पेश करता है कि गांधीवाद को उन्होंने कितनी गहराई से हृदयंगम किया है। तो इनके विषय में यह भी पूछा जा सकता है ये गांधीवादी थे। ठीक है, तो ध्यान में रखना जैनेंद्र कुमार गांधीवादी विचारधारा के पर चलते थे यूं कहें। आज का जो अध्याय है अपना बाजार दर्शन, इसके विषय में जानते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। बाजार दर्शन के मूल में है जैनेंद्र का एक ये महत्वपूर्ण निबंध है। तो पूछ लिया जाए बाजार दर्शन की विधा, तो ये क्या है साहब? निबंध है इसकी विधा। बहुत अच्छा सवाल बन सकता है, जिसमें गहरी वैचारिकता और साहित्य सुलभ लालित्य का दुर्लभ संयोग देखा जा सकता है। हिंदी में उपभोक्तावाद एवं बाजारवाद पर व्यापक चर्चा पिछले एक डेढ़ दशक पहले पहले ही शुरू हुई है।
कहीं पर कई दशक पहले लिखा गया जैनेंद्र का लेख आज भी इनकी मूल अंतर्वस्तु को समझाने के मामले में बेजोड़ है। <coughs> यानी जो ये उपन्यास, ये जो निबंध है, ये हर परिस्थिति के अंदर है जो फिट बैठता है। वे अपने परिचितों, मित्रों से जुड़े अनुभव बताते हुए ये स्पष्ट करते हैं कि बाजार की जादुई ताकत कैसे हमें अपना गुलाम बना लेती है। अगर हम अपनी आवश्यकताओं को ठीक ठीक समझकर बाजार का उपयोग करें तो उसका लाभ उठा सकते हैं, लेकिन अगर हम ज़रूरत को तय कर बाजार में जाने के बजाय उसकी चमक धमक में फंस गए तो वह असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल कर हमें सदा के लिए बेकार बना सकता है। यानी कि बाजार में जाते हो चमक धमक रहती है, आपको पता है आजकल मॉल वगैरह के अंदर जितने भी शॉपिंग मॉल हो गया या और मॉल हो गए, उनमें जाते हो, लेनी तो मान लो आपको एक ही चीज़ है, वहाँ जाके चमक धमक यार ये भी बढ़िया है वो भी बढ़िया है, तो वो सारी बढ़िया लगने के चक्कर में एक चीज़ की जगह पांच चीज़ उठा लाते हो और फिर घर आके देखते हो यार पैसे तो बचे नहीं। तो इस तरह बेड़ा गर्क हो सकता है। तो जितनी ज़रूरत हो उस पर कंट्रोल रखिए, अनुशासित रहिए, तो बाजार की चमक धमक से जो बच सकते हैं, वरना तो फंस करे तो अपना काम तमाम कर लोगे साहब। आगे हम बात करें तो इस मूल भाव को जैनेंद्र कुमार ने भांति भांति से समझाने की कोशिश की। आप पाठ के अंदर देखोगे अलग अलग तरीके से समझाने का प्रयास किया इन्होंने, कहीं दार्शनिक अंदाज में तो कहीं किस्सा गो की तरह, यानी किस्से किस्से के रूप में। इसी क्रम में केवल बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को उन्होंने अनीति शास्त्र बताया। तो जरूर ध्यान में रखिएगा, ये सवाल पहले पूछा गया एक बार परीक्षा में कि बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को जैनेंद्र ने किस रूप में बताया, अनीति शास्त्र के रूप में बताया, यह सवाल पूछा गया पहले, ठीक है। अब होता है साहब अध्याय इस प्रकार प्रारंभ, बाजार दर्शन। अभी तक भी लाइक शेयर नहीं किया आपने तो जरूर कर लीजिएगा, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। एक बार की बात कहता हूँ, मित्र बाजार गए तो थे कोई एक मामूली सी चीज़ लेने, पर लौटे तो एकदम बहुत से बंडल पास थे। एक चीज़ लेने गए थे लेकिन बहुत सारे लेकर आगे बंडल बंडल। मैंने कहा ये क्या है, मैंने कहा ये क्या है, तो बोले ये जो साथ थी। तो ये सवाल यहाँ से इस कथन से पूछा जाए, ये जो साथ थी, यहाँ किसकी, ये किसकी ओर संकेत कर रहा है, पत्नी की ओर, ठीक है। उसका आशय था कि ये पत्नी की महिमा है, ठीक है। तो ये किसके लिए है यहाँ पर दूसरे वाक्य में, पत्नी के लिए। तो ये कथन पूछा जा सकता है। उस महिमा का मैं कायल हूँ। आदिकाल से इस विषय में पति से पत्नी की ही प्रमुखता प्रमाणित होती है साहब। और यह व्यक्तित्व का प्रश्न नहीं, स्त्रीत्व का प्रश्न है। स्त्री माया न जोड़े तो क्या मैं जोड़ूं, कि स्त्री माया को नहीं जोड़ेगी तो क्या मैं जोड़ूं। फिर भी सच सच है, और वह यह है कि इस बात में पत्नी की ओट ली जाती है। मूल में एक और तत्व की महिमा सविशेष है, वह तत्व है मनी बैग। मनी बैग अर्थात पैसे की गर्मी या एनर्जी। तो यहाँ से यह सवाल पूछा जा सकता है, मनी बैग से बाजार दर्शन के अंदर मनी बैग से तात्पर्य है, तो मनी बैग का यहाँ पर किससे अर्थ लिया गया, पैसे की गर्मी या एनर्जी से। तो ये सवाल बन गया बड़ा अच्छा।
पैसा पावर है। बाजार दर्शन के अंदर पैसे को किस रूप में रूपायित किया गया है? पावर के रूप में, कि पैसा क्या है? पावर है। पर उसके सबूत में आसपास माल टाल न जमा हो तो क्या वह खाक पावर है? पैसे को देखने के लिए बैंक हिसाब देखिए, पर माल असबाब मकान कोठी तो अनदेखे भी दिखते हैं। पैसे की उस परचेजिंग पावर के प्रयोग में ही पावर का है जो रस है। पैसे हैं तो पावर है, नहीं तो फिर ठीक है, मामला कट रही होती है फिर तो। लेकिन नहीं, लोग संयमी भी होते हैं, कंट्रोल भी रखते हैं अपने आप पर। वे फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं, वे पैसा बहाते नहीं हैं और बुद्धिमान होते हैं। बुद्धि और संयम पूर्वक वह पैसे को जोड़ते जाते हैं, जोड़ते जाते हैं। वह पैसे की पावर को इतना निश्चय समझते हैं कि उसके प्रयोग की परीक्षा उन्हें दरकार नहीं है परीक्षा की। बस खुद पैसे के जुड़ा होने पर उनका मन गर्व से भरा फूला रहता है। मैंने कहा ये कितना सामान ले आए? मित्र ने सामने मनी बैग फैला दिया, कहा ये देखिए सब उड़ गया। बटुआ दिखा के बोला कि देख फूटी कौड़ी भी नहीं बची अब इसमें से, अब जो रेल टिकट के लिए भी बचा हो। मैंने तब तय माना कि और पैसा होता तो सामान आता, कि और पैसा होता तो ये और कुछ ले आता। वह सामान ज़रूरत की तरफ देखकर नहीं लाया, अपनी परचेजिंग पावर के अनुपात में आया है साहब। जितने पैसे थे उस हिसाब से ले आया, अगर ज़रूरत के हिसाब से लाता तो जितनी ज़रूरत थी उतना ही लेकर आता और पैसे भी जो बचे रहते। लेकिन ठहरिए जनाब, इस सिलसिले में एक और भी महत्व का तत्व है जिसे नहीं भूलना चाहिए, उसका भी इस कर्तव्य में बहुत कुछ हाथ है और वह महत्व है बाजार का साहब। <coughs> अब देखिए बाजार किस प्रकार से क्या कुछ गुल खिलाता है। मैंने कहा ये इतना कुछ नाहक ले आए, ये इतना कुछ बेकार में क्यों ले आए? मित्र बोले कुछ न पूछो यार, बाजार है कि शैतान का जाल है। तो बाजार है कि शैतान का जाल है किसके लिए आया, कौन कहता है? मित्र कहता है ये। ऐसा सजा सजा कर माल रखते हैं कि भैया ही भैया ही बेहया ही हो जो न फंसे। कि साले दुकान वाले ऐसे ऐसे सजा कर सामानों को रखते हैं कि ये भी ले लूँ वो भी ले लूँ, लेना एक चीज़ चाहता हूँ ले लूँ चार, वो चक्कर हो जाता है साहब। एक शर्ट दिखाते हैं, शर्ट लेने जाते हैं, शर्ट एक देखा कि यार वो भी ठीक, वो भी चलो एक और ले लेते हैं, ये दो के साथ एक फ्री है, तीन के साथ एक फ्री, ऐसे कर करके चेप देते हैं वो। तो मैंने मन में कहा ठीक है, बाजार आमंत्रित करता है कि आओ मुझे लूटो और लूटो, सब भूल जाओ मुझे देखो, मेरा रूप और किसके लिए है। तो बाजार <coughs> बाजार में जाते हो, बाजार में चीज़ें खरीदने से बिल्कुल इस प्रकार से व्यवस्थित सजाई हुई रहती है कि बाजार क्या कहता है, बाजार आमंत्रित करता है क्या कि आओ मुझे लूटो और लूटो, सब भूल जाओ मुझे देखो, मेरा रूप और किसके लिए, मैं तुम्हारे लिए हूँ। नहीं कुछ चाहते हो तो भी देखने में क्या हर्ज है। आपने दुकान वालों को बताते देख बोला होगा, या वो जो फिर फिर के साड़ियाँ वगैरह सामान वगैरह बेचते हैं वो कहते हैं ना आप लो मत, बोले देखने में क्या जाता है, देख तो लो एक बार। अब उसको पता है देखेंगे तो ये अपने जाल में फंसेंगे, देखेंगे तो मन ललचाएगा, रेखा तो ले लेंगे कि देखने में क्या जाता है, देख लो।
अजी आओ भी, इस आमंत्रण में ये खूबी है कि आग्रह नहीं है, आग्रह तिरस्कार जगाता है, लेकिन ऊंचे बाजार का आमंत्रण मूक होता है, चुपचाप। अब वो चीज़ें बोलती नहीं है, सजाई हुई रहती है, लेकिन आप अपने आप <coughs> खींचे चले जाते हो उनकी ओर। तो जो बाजार का आमंत्रण होता है वो मूक होता है और उससे चाह जगती है, देखते यार ले लेते हैं। चाह मतलब अभाव, अभाव अभाव का मतलब चाह जगी और लेने लगे तो पैसे का टोटा पड़ जाएगा, पैसे निकलते जाएंगे। चौक बाजार में खड़े होकर आदमी को लगने लगता है कि उसके अपने पास काफ़ी नहीं है, उसके अपने पास काफ़ी नहीं है, और चाहिए और चाहिए, मेरे यहाँ कितना परिमित है और ये कितना अतुलित, ओ मतलब मेरे पास पैसे तो थोड़े से हैं, ये इतना सारा है, मामला गड़बड़ है। कोई अपने को न जाने तो बाजार का ये चौक उसे कामना से विकल बना छोड़े। विकल क्यों? पागल, असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल कर मनुष्य को सदा के लिए ये बेकार बना डाल सकता है। अगर सोच समझ कर नहीं चले बाजार में गए तो, तो भाई साहब कंगाल बना के छोड़ देगा, वो कहीं का नहीं छोड़ेगा। एक और मित्र की बात है क्या, ये दोपहर के पहले के गए गए बाजार से कहीं शाम को वापस आए और आए तो खाली हाथ। पहले वाला मित्र जिसका यहाँ पर जिक्र हो रहा है वो बाजार में लेना कुछ सामान गया था और थैली भरकर थैला भरकर ले आया। और वहीं एक दूसरे मित्र का भी जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है कि एक और मित्र है, दोपहर से पहले गए थे वो बाजार में और कहीं शाम को आए, मतलब शाम तक लौटे हैं, लेकिन आए क्या है, खाली हाथ है। अब यहाँ पर देखिए चित्र देखिए, यहाँ पर ये आदमी है, सामान हाथ में ले रखा है पहले से कुछ, ये ट्रॉली बैग ले रखा है ट्रॉली, और फिर भी खोपड़ी से देखिए विचार निकल रहा है, मन तो करता है कि सभी कुछ खरीद लूँ, बेटा पैसे देख ले पहले जेब में है कि नहीं। आगे देखते हैं, मैंने पूछा कहाँ रहे, बोले बाजार देखते रहे। अब दूसरे मित्र का जिक्र हो रहा है तो यहाँ से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। <coughs> लेखक साहब कहते हैं कहाँ रहे यार, तो बोलता है बाजार देखते रहे। मैंने कहा बाजार को देखते क्या रहे, बाजार में ऐसा क्या देखा, क्या देखते रहे? बोले क्यों बाजार? तब मैंने कहा लाए तो कुछ नहीं। बोले हाँ, पर यह समझ ना आता कि न लूँ तो न लूँ तो क्या, कि मतलब क्या नहीं लूँ मैं, सारा कुछ लेने वाला ही लग रहा है मुझे तो, सभी कुछ तो लेने को जी होता, कुछ लेने का मतलब था सेज कब सेज सब कुछ छूट जाता, कि कुछ लेता तो बाकी चीज़ें खरीद नहीं पाता, जैसे लगता है कि सब कुछ पीछे छूट गया। पर मैं कुछ भी नहीं छोड़ना चाहता था, इससे मैं कुछ भी नहीं ले सकता, मैं बाजार से कुछ भी छोड़ना नहीं चाहता था, इसलिए मैं कुछ भी ले ही नहीं सका। मैंने कहा ये खूब रही यार, पर मित्र की बात ठीक थी, अगर ठीक पता नहीं है किसी बात का कि क्या चाहते हो तो सब और की चाह तुम्हें घेर लेगी और तब <coughs> तब परिणाम त्रास ही होगा, गति नहीं होगी, न कोई कर्म होगा। बाजार में एक जादू है, बाजार में क्या है, एक जादू है, और वह जादू आंख की राह काम करता है। तो देखिए साहब, ये सवाल बड़ा कमाल का है, यहाँ से पूछा जा सकता है। बाजार में एक जादू है, वह जादू आंख की, वह जादू डैश डैश तरह काम करता है। ऑप्शन में आ जाएगा कुछ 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 आ जाएगा, तो वहां पर ऑप्शन में एक आएगा आंख की तरह काम करता है बाजार का जादू। तो आंख की राह को जरूर ध्यान में रखिएगा। वह रूप का जादू है, पर जैसे चुंबक का जादू लोहे पर ही चलता है, वैसे ही जादू की भी मर्यादा है। जेब भरी हो और मन खाली हो, ऐसी हालत में जादू का असर खूब होता है। देखिए यहाँ सवाल पहले भी पूछा गया है, बाजार के जादू का असर कब होता है कि जेब भरी हो, जेब में पैसे हो खूब और मन खाली हो, ऐसी हालत में जादू का असर खूब होता है। यानी जेब में भी पैसे हो और मन खाली हो, अब उस समय क्या होता है, चीजें लेने के लिए मन ललचाता जाता है, तो ऐसी हालत में जादू का असर क्या होता है, खूब होता है। लेकिन जेब खाली पर मन भरा न हो, जेब खाली हो <coughs> बिल्कुल कुछ नहीं हो जेब में, पर मन भी भरा न हो तो भी जादू है जो चल जाएगा, उधार उधार लेके काम हो जाएगा। मन खाली है तो बाजार की अनेकानेक चीज़ों का निमंत्रण उस तक है जो क्या है पहुंच जाता है। कहीं हुई कहीं हुई उस वक्त जेब भरी, तब तो फिर वह मन किसकी मानने वाला है साहब। जेब में पैसे हो तो फिर मन मानने वाला क्या है। मालूम होता है ये भी ले लूं वह भी ले लूं, सभी सामान जरूरी, आराम को बढ़ाने वाला मालूम होता है। पर यह सब जादू का असर है। जादू की सवारी उतरी कि पता चलता है कि फैंसी चीज़ों की बहुतायत आराम में मदद नहीं होती है, बल्कि खलल ही डालती है। थोड़ी देर को स्वाभिमान को जरूर सेक मिलता है, पर इससे अभिमान की गिल्टी की और खुराक ही मिलती है। जकड़ रेशमी डोरी की हो तो रेशम के स्पर्श के मुलायम के कारण वह कम पकड़ है जो वह कम जकड़ होगी साहब। <coughs> घर आने पे पता चलता यार फालतू में ले आए। पर उस जादू की जकड़ से बचने का एक सीधा सा उपाय है। बाजार के जादू से बचने का सीधा सा उपाय क्या है कि यह है कि बाजार जाओ, तो यहाँ सवाल पहले से पूछा गया कि बाजार जब भी जाओ, जादू बाजार के जादू से किस प्रकार बच सकते हो, कि बाजार जब भी जाओ तो खाली मन न हो, मन क्या हो, भरा हुआ हो। वह यह कि बाजार जाओ तो खाली मन न हो, मन खाली हो तब बाजार न जाओ। जब मन खाली हो ना तब बाजार जाओ मत, और मन खाली नहीं हो तब बाजार जाओ। कहते हैं लू में जाना हो तो पानी पीकर जाना चाहिए। अब गर्मियों का मौसम आया, लूएं चलेगी तो लू में कहते हैं कि लू में जाना हो तो पानी पीकर जाना चाहिए। पानी भीतर हो लू का लूपन व्यर्थ हो जाता है। मन लक्ष्य में भरा हो तो बाजार भी फैला का फैला ही है जो रह जाता है। बिल्कुल दृढ़ संकल्पित होकर जाते हैं कि इतनी चीज़ें हमारे पास है, बस यही यही चीज़ लेनी है, तो मामला असर नहीं करेगा, नहीं तो मामला पेल दिए जाओगे बाजार में जाते ही। तब वह घाव बिल्कुल नहीं दे सकेगा, बल्कि कुछ आनंद ही होगा। तब बाजार तुमसे कृतार्थ होगा कि ऐसा ग्राहक आया जिसको ज़रूरत है उतना ही लेके जा रहा है, क्योंकि तुम कुछ न कुछ सच्चा लाभ उसे दोगे। बाजार की असली कृतार्थता है आवश्यकता के समय काम आना। <coughs> ये सवाल पहले भी पूछा गया है।
अंडरलाइन कर लीजिए। बाजार की असली कृतार्थता किसमें है? आवश्यकता के समय काम आने में। ठीक है, ये सवाल पहले <coughs> पूछा गया, अच्छा सवाल है। यहाँ एक अंतर चिन्ह लेना बहुत जरूरी है। क्या? मन खाली नहीं रहना चाहिए। इसका मतलब यह नहीं कि वह मन बंद कर, मन को बंद रखना चाहिए, बंद रहना चाहिए। जो बंद हो जाएगा वह तो शून्य हो जाएगा, और शून्य होने का अधिकार बस परमात्मा का है। जो सनातन भाव से संपूर्ण है, शेष सब अपूर्ण है। इससे मन बंद नहीं रह सकता। सब इच्छाओं का निरोध कर लोगे, ये झूठ है। और अगर इच्छा निरोध स्तप है का ऐसा ही नकारात्मक अर्थ हो तो वह तप क्या है? झूठ है। वैसे ही तप की राह रेगिस्तान को जाती होगी, मोक्ष की राह वह नहीं है। ठाट देकर मन को बंद कर रखना जड़ता है, लोभ का ये जीतना नहीं है कि जहाँ लोभ होता है यानी मन में वहाँ नकार हो। ये तो लोभ की ही जीत है और आदमी की हार। आंख अपनी फोड़ डाली तब लोभनीय के दर्शन से बचे तो क्या हुआ? आंख फोड़ कर कि अब मुझे कुछ दिखाई नहीं देगा, आंख फोड़ लेता हूं मैं, ऐसे मामला थोड़ी बैठता है। ऐसे क्या लोभ मिट जाएगा? और कौन कहता है कि आंख फूटने पर रूप दिखना बंद हो जाएगा? पर आंख बंद करके ही हम सपने नहीं लेते हैं, और वे सपने क्या चैन भंग नहीं करते हैं? इससे मन को बंद कर डालने की कोशिश तो अच्छी नहीं, वह अकारत है, बिना कारण है। ये तो हट वाला योग है, शायद हट ही हट है, योग नहीं है इसमें। इससे मन कृश भले हो जाए और पीला और अशक्त जैसे विद्वान का ज्ञान। वह मुक्त ऐसे नहीं होता। इससे वह व्यापक की जगह संकीर्ण और विराट की जगह क्षुद्र होता है, अगर बंदिश लगाओगे पूरी तरीके से। इसलिए उसका रोम रोम मूंद कर बंद तो मन को करना नहीं चाहिए, बंद तो मन को करना नहीं चाहिए। वह मन पूर्ण कब है? हम में पूर्णता होती तो परमात्मा से अभिन्न हम महाशून्य ही न होते। अपूर्ण है, इसी से हम हैं। सच्चा ज्ञान सदा इसी अपूर्णता के बोध को हम में है जो गहरा करता है। सच्चा कर्म सदा इस अपूर्णता की स्वीकृति के साथ होता है। अतः उपाय कोई वही हो सकता है जो बलात् मन को रोकने को न कहे, जो मन को भी इसलिए सुने क्योंकि वह अप्रयोजनीय रूप में हमें नहीं प्राप्त हुआ है। हाँ, मन मनमानेपन की छूट मन को न हो, क्योंकि वह अखिल का अंग है, खुद कुल नहीं है। पड़ोस में एक महा महानुभाव रहते हैं। अब देखिए इनका प्रसंग देखिए। पड़ोस में एक महानुभाव रहते हैं जिनको लोग भगत जी कहते हैं। क्या कहते हैं? भगत जी कहते हैं। इन, इनके यहाँ से भी इस प्रसंग से भी इस, इस पैराग्राफ से भी सवाल पूछा गया पहले भी।
तो पड़ोस में महानुभाव रहते हैं जिनका नाम क्या है, भगत जी है, लोग भगत जी नाम से पुकारते हैं। वो क्या करते हैं, चूर्ण बेचते हैं। तो ये सवाल पूछा गया पहले, भगत जी क्या काम करते हैं? तो भगत जी करते हैं चूर्ण बेचने का काम। और ये काम करते हैं जाने उन्हें कितने बरस हो गए, ये काम करते उन्हें बहुत साल हो गए, लेकिन किसी एक भी दिन चूरन से उन्होंने छः आने से पैसे से ज़्यादा नहीं कमाए। <coughs> तो भगत जी ने एक दिन में कितने रुपए का चूर्ण बेचते थे? वो छः आने पैसे है जो कमाते थे। वो चूरन उनका आसपास सरनाम है, यानी चूरन की बड़ी प्रसिद्धि है उनकी, और खुद खूब लोकप्रिय हैं। कहीं व्यवसाय का गुर पकड़ लेते और उस पर चलते तो आज खुशहाल क्या मालामाल होते, क्या कुछ उनके पास नहीं होता। इधर दस वर्षों से मैं देख रहा हूँ उनका चूरन हाथों हाथ बिक जाता है, पर वह उसे वह न उसे थोक देते हैं न व्यापारियों को बेचते हैं। पेश की ऑर्डर कोई नहीं लेते हैं, ऑर्डर वॉर्डर के लिए कोई नहीं बनाते। बंदे वक्त पर अपनी चूरन की पेटी, मतलब बंदे वक्त यानी निश्चित समय पर अपनी चूरन की पेटी लेकर घर से बाहर हुए नहीं कि देखते देखते छः आने की कमाई उनकी हो जाती है, छः आने कमाई कर लेते हैं। लोग उनका चूरन लेने को उत्सुक तो रहते ही हैं, चूरन से भी अधिक शायद वह भगत जी के प्रति अपनी सद्भावना का दे देने को उत्सुक रहते हैं। पर छः आने पूरे हुए नहीं कि भगत जी बाकी चूरन बालकों को मुफ्त बांट देते हैं। छः आने का चूरन बिका और बाकी जो चूरन बच गया वो बालकों को मुफ्त है जो बांट देते हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ है कि कोई उन्हें पच्चीस वहाँ पैसा भी दे सके। कभी चूरन <coughs> में लापरवाही नहीं हुई है और कभी रोग होता भी मैंने उन्हें है जो नहीं देखा है। और तो नहीं, लेकिन इतना मुझे निश्चय मालूम है कि इन चूरन वाले भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चल सकता। भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चल सकता। कैसे, आगे देखते हैं। कहीं आप भूल न कर बैठिएगा, इन पंक्तियों को लिखने वाला मैं चूरन नहीं बेचता हूँ। लेखक कह रहा है मैं चूर्ण नहीं बेचता हूँ, मेरे लिए मत समझ लेना कि यहाँ पर लेखक चूर्ण बेच रहा है। जी नहीं, ऐसी हल्की बात भी नहीं सोचिएगा। ये समझिएगा कि लेख के किसी भी मान्य पाठक से उस चूर्ण वाले को श्रेष्ठ बताने की मैं हिम्मत कर सकता हूँ। क्या जाने उस भोले आदमी को अक्षर ज्ञान तक भी है या नहीं, और बड़ी बातें तो उसे मालूम क्या होगी, और हम आप न जाने कितनी बड़ी बड़ी बातें हैं जो जानते हैं फेंकते हैं। इससे ये तो हो सकता है कि वह चूरन वाला भगत हम लोगों के सामने एकदम नाचीज आदमी हो, लेकिन आप पाठकों की विद्वान श्रेणी का सदस्य होकर भी मैं ये स्वीकार करना नहीं करना चाहता हूँ कि उस अपदार्थ प्राणी को वह प्राप्त है जो हम में से बहुत कम को शायद प्राप्त है। उस पर <coughs> बाजार का जादू वार नहीं कर पाता। माल बिछा रहता है कितना ही और उसका मन अडिग रहता है। पैसा उसे उससे आगे होकर भीख तक मांगता है कि तू कि मुझे ले लो, लेकिन उसके मन में पैसे पर है जो दया नहीं समाती। वह निर्मम व्यक्ति पैसे को अपने आहत गर्व में बिलखता ही छोड़ देता है। कौन? भगत जी। ऐसे आदमी के आगे क्या पैसे की व्यंग्य शक्ति कुछ भी चलती होगी? क्या वह शक्ति कुंठित रहकर लज्जित सलज्ज ही न हो जाती होगी? पैसे की व्यंग्य शक्ति की सुनिए।
वह दारुण है। मैं पैदल चल रहा हूँ कि पास ही धूल उड़ाती निकल गई मोटर। वह क्या निकली, मेरे कलेजे को कौंधती एक कठिन व्यंग्य की लीक ही आर पार हो गई साहब। जैसे किसी ने आंखों में उंगली देकर दिखा दिया हो कि देखो उसका नाम है मोटर और तुम उससे वंचित हो, तुम्हारे पास मोटर नहीं है। ये मुझे अपनी ऐसी विडंबना मालूम होती है कि बस पूछे नहीं। मैं सोचने को हो आता हूँ कि हाँ, ये ही माँ बाप रह गए थे जिनके यहाँ मैं जन्म लेने को था। कई बार आप बोलते हैं यार गलत घर में जन्म ले देखो टाटा अंबानी घर में जन्म लेता तो मामला ठीक होता। तो वही बात है कि यही घर मिला था कि मुझे क्यों न मैं मोटर वालों के यहाँ पैदा हुआ होता। उस व्यंग्य में इतनी शक्ति है कि जरा मैं मुझे अपने सगों के प्रति कृतज्ञ है जो कर सकती है। ये नहीं जो मिला है जिनके यहाँ हो उनका शुक्रिया अदा करो। लेकिन क्या लोक वैभव की यह व्यंग्य शक्ति उस चूरन वाले अकिंचित कर मनुष्य के आगे चूर चूर होकर ही नहीं रह जाती? चूर चूर क्यों कहो, पानी पानी हो जाती है साहब। तो वह क्या बल है जो इस तीखे व्यंग्य के आगे ही अजय ही नहीं रहता, बल्कि मानो उस व्यंग्य की क्रूरता को ही है जो पिघला देता है। उस बल को नाम जो दो वह निश्चय उस तल की वस्तु नहीं है जहाँ पर संसारी वैभव फलता फूलता है। वह कुछ अपर जाति का तत्व है। लोग स्पिरिचुअल कहते हैं उसे, आत्मिक, धार्मिक, नैतिक कहते हैं। मुझे योग्यता नहीं कि मैं उन शब्दों में अंतर देखूं और प्रतिपादन करूं। मुझे शब्द से सरोकार नहीं, मैं विद्वान नहीं कि शब्दों पर अटकूं, लेकिन इतना तो है कि जहां तृष्णा है, बटोर रखने की स्पृहा है, वहां उस बल का बीज नहीं है। बल्कि यदि उस बल को सच्चा बल मानकर बात की जाए तो कहना होगा कि संचय की तृष्णा और वैभव की चाह में व्यक्ति की निर्बलता ही प्रमाणित होती है। निर्बल ही धन की ओर है जो झुकता है, वह अबलता है, बल नहीं है उसमें। वह मनुष्य पर धन की ओर, चेतन पर जड़ की विजय है। एक बार चूरन वाले भगत जी बाजार चौक में दिख गए। मुझे देखते उन्होंने जय जय राम किया। तो किसने किया जय जय राम? <coughs> भगत जी ने। मैंने भी जय राम कहा। उनकी आंखें बंद नहीं थी और वह न समय और न उस समय वह बाजार को किसी भांति कोस रहे मालूम होते। राह में बहुत लोग बहुत चालाक मिले जो भगत जी द्वारा पहचाने जाने के इच्छुक थे। भगत जी ने सबको ही हंसकर पहचाना, सबका अभिवादन लिया, सबको अभिवादन किया। इससे तनिक भी ये नहीं कहा जा सकेगा कि चौक बाजार में होकर उनकी आंखें किसी से भी कम खुली थी, लेकिन भौचक्के हो रहने की लाचारी उन्हें नहीं थी। व्यवहार में पशुपेश उन्हें नहीं था और खोए से खड़े नहीं वह रह जाते थे। भांति भांति के बढ़िया माल से चौक भरा पड़ा है, उस सब के प्रति अप्रीति थी, अप्रीति इस भगत के मन में नहीं है। उसे उस समूचे माल के प्रति भी उनके मन में आशीर्वाद हो सकता है, विद्रोह नहीं, प्रसन्नता ही भीतर है, क्योंकि कोई रिक्त भीतर नहीं है। देखता हूँ कि खुली आंख, तुष्ट और मगन व चौक बाजार में से चलते जाते हैं। राह में बड़े बड़े फैंसी स्टोर पड़ते हैं पर पड़े रह जाते हैं। कहीं भगत है जो नहीं रुकते। रुकते हैं तो एक छोटी पंसारी की दुकान पर रुकते हैं।
वहाँ दो चार अपने काम की चीज़ ली और चले आते हैं। बाजार से हठपूर्वक विमुखता उनमें नहीं है। लेकिन अगर उन्हें जीरा और काला नमक चाहिए तो सारे चौक बाजार <coughs> बाजार की सत्ता उनके लिए तभी तक है, तभी तक उपयोगी है जब तक वहाँ जीरा मिलता है। तो जीरा और काला नमक की ज़रूरत पड़ती है उनको। ज़रूरत भर जीरा वहाँ से ले लिया, फिर सारा चौक उनके लिए आसानी से आसानी से नहीं के बराबर हो जाता है। वह जानते हैं कि जो उन्हें चाहिए वह है जीरा और नमक साहब। बस इस निश्चित प्रतीति के बल पर शेष सब चांदनी चौक का आमंत्रण उन पर व्यर्थ होकर बिखरा रहता है। चौक की चांदनी दाएं बाएं भूखी की भूखी फैली रह जाती है, क्योंकि भगत जी को जीरा चाहिए वह तो कोने वाली पंसारी की दुकान से मिल ही जाता है और वहाँ से सहज भाव में ले लिया जाता है। इसके आगे आसपास अगर चांदनी बिछी रहती है तो बड़ी खुशी से बिछी रहे। भगत जी से बेचारी का कल्याण ही है जो भगत जी बेचारी का क्या करते हैं, कल्याण ही है जो चाहते हैं एक तरीके से। आगे हम बात करें, यहाँ मुझे ज्ञात होता है, अब क्या सीखने को मिलता है, क्या समझ, यहाँ मुझे ज्ञात होता है कि बाजार को सार्थकता भी वही मनुष्य देता है जो जानता है कि वह क्या चाहता है। तो बाजार को सार्थकता कौन देता है? वही मनुष्य देता है जो जानता है कि वह <coughs> क्या चाहता है। और जो नहीं जानते कि वे क्या चाहते हैं, अपनी परचेजिंग पावर के गहरों में अपने पैसे से केवल एक विनाशक शक्ति, शैतानी शक्ति, व्यंग्य की शक्ति बाजार को देते हैं। न तो वे बाजार से लाभ उठा सकते हैं, न बाजार को सच्चा लाभ दे सकते हैं। वे लोग बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं, जिसका मतलब है कि कपट बढ़ाते हैं। कपट की बढ़ती का अर्थ अर्थ परस्पर में सद्भाव की घटी। देखिए, कपट बढ़ने का मतलब कपट की बढ़ती का अर्थ क्या हो जाएगा? परस्पर सद्भाव में घटी, सद्भावना घटती रहेगी लोगों के बीच में। इस सद्भाव के हास पर आदमी आपस में भाई भाई और सुहृदय और पड़ोस फिर रह जो रह नहीं पाते हैं, प्रेम भाव से नहीं रह पाते हैं, और आपस में कोरे गाहक और बेचक की तरह व्यवहार करते हैं, ग्राहक और बेचने वाले की तरह व्यवहार करते हैं। मानो दोनों एक दूसरे को ठगने की घात में हो, एक की हानि में दूसरे का लाभ है जो दिखता है साहब। और ये बाजार का बल्कि इतिहास का सत्य माना जाता है। ऐसे बाजार को बीच में लेकर लोगों में आवश्यकताओं का आदान प्रदान नहीं होता, बल्कि शोषण होने लगता है, तब कपट सफल होता है, निष्कपट शिकार होता है। ऐसे बाजार मानवता के लिए विडंबना है। और जो ऐसे बाजार का पोषण करता है, जो उसका शास्त्र बना हुआ है, वह अर्थशास्त्र सरासर औंधा है, वह मायावी शास्त्र है, वह अर्थशास्त्र अनीति शास्त्र है। तो ये था अपना अध्याय। पाठ बहुत अच्छा था। ये ज़रूर पंक्तियाँ ध्यान में रखिएगा कि चाह गई चिंता गई मनवा बेपरवाह है, और जाके कछु न चाहिए सो ही शहंशाह है। कि जिसको कुछ न चाहिए वही शहंशाह है। किन्हीं की पंक्तियाँ, कबीर साहब की पंक्तियाँ, और बहुत अच्छी पंक्तियाँ सवाल पूछा जा सकता है। वहीं आप ये ज़रूर देखें विजयदान देथा की कहानी कौन सी, दुविधा। विजयदान देथा साहब की कहानी है दुविधा, जिस पर कौन सी फिल्म बनी है, पहली फिल्म बनी है, ये सवाल एक बार परीक्षा में पूछा गया। तो विजयदान देथा की <coughs> कहानी दुविधा पर पहली फिल्म बनी है, ध्यान में रखना। और ये विजयदान देथा की पंक्तियाँ, गडरिया बगैर कहीं कहे ही उसके दिल की बात समझ समझ गया, पर अंगूठी कबूल नहीं की, काली दाढ़ी के बीच पीले दांतों की हंसी हंसते हुए बोला, मैं कोई राजा नहीं हूँ जो न्याय की कीमत वसूल करूँ। ये पंक्तियाँ विजयदान देथा की। तो ये था अपना अध्याय, अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो अच्छा लगा है तो फिर लाइक कर दीजिए। देखिए शब्दार्थ है कुछ, ये देख लीजिए आप। परचेजिंग पावर यानी खरीदने की शक्ति, असबाब यानी सामान, दरकार यानी ज़रूरत, परिमित यानी सीमित, अतुलित यानी जिसकी तुलना नहीं की जा सके, पेश यानी अग्रिम राशि, नाचीज यानी महत्वहीन, अपदार्थ यानी जिसका अस्तित्व न हो, दारुण यानी भयंकर, अकिंचित कर यानी अर्थहीन, स्प्रे यानी इच्छा, पशुपेश यानी असमंजस्य। सारे शब्दार्थों को जरूर ध्यान में रखिएगा। वीडियो को अभी तक भी लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए आप। सभी ग्रुप में सभी दोस्तों के साथ जरूर जरूर शेयर करें। पहली बार देख रहे हो सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लो। पढ़ाई को लेकर आप डिमोटिव रहते हैं तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है एक आदि की आवाज़ नाम से है दूसरा यूट्यूब चैनल, वहाँ पर बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो डाले गए हैं पढ़ाई से संबंधित। वो आदि की आवाज़ यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से है, जिस पर 5150 के तकरीबन लोग जुड़े हैं। उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल को, वहाँ पर मैं सवाल वगैरह डालता रहता हूँ। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।